विभिन्न पुस्तकों में लिखे गए ऐसे विभिन्न एक्सपर्ट का रेफरेंस दे रहे हैं। हम प्रारंभ करते हैं आपके सामने महाभारत से। जी हाँ, आप जो प्रभु श्री कृष्ण का महाभारत का ये जो चित्र है, यही से हम चर्चा का प्रारंभ करें। उसके पीछे जाने की इसलिए आवश्यकता नहीं क्योंकि यहूदी मान्यता के अनुसार भी महाभारत से पुरानी उनकी मान्यता नहीं है। वो भी अपने आप को 4000 वर्षों के आसपास मानते हैं और महाभारत 5000 वर्षों से अधिक पुराना है। महाभारत से ही जो बिखराव हुआ उसको विस्तार भी कहा जा सकता है, उसको बिखराव भी कहा जा सकता है, उसको स्थानांतरण भी कहा जा सकता है, उसको श्राप से मुक्ति का मार्ग भी कहा जा सकता है। यही से उसका प्रारंभ हुआ। महाभारत में जैसे कि हम जानते हैं कि इतना बड़ा युद्ध हुआ कौरवों की तरफ से और पांडवों की तरफ से। विश्व में जितने राजा थे इन दोनों में किसी न किसी राज्य ने हिस्सा लिया। उसमें आज के जिनको अंग्रेजी नामों के अनुसार हम या विभिन्न भाषा के नामों के अनुसार जो देश कहते हैं, इन देशों के नाम भी तब अलग थे। लेकिन महाभारत से प्रारंभ कैसे होता है? क्यों महाभारत में विजय होने के बाद यादव भारत में ही केवल क्यों नहीं रहे, क्यों बाहर गए? इसका एक कारण है कि इस महाभारत के युद्ध में पतिव्रता गांधारी ने भगवान श्री कृष्ण के पूरे वंश को एक श्राप दिया था। उसको पहले देखते हैं क्या था श्राप। भगवान श्री कृष्ण पांडवों की तरफ से लड़े और उनके साथ लड़ने के बाद ये देखिए, महाभारत युद्ध के बाद गांधारी काफी दुखी थी। वो समझती थी कि उनके निन्यानवे पुत्रों की मृत्यु के और महाभारत युद्ध के जिम्मेवार भगवान श्री कृष्ण हैं। उसके मन में ये धारणा हो गई थी और वो ये मान रही थी कि भगवान श्री कृष्ण के कारण मेरे निन्यानवे पुत्र मर गए हैं। अतः श्री कृष्ण जी जब गांधारी से मिलते हैं तो गांधारी उन्हें श्राप देते हुए कहती है कि मेरे कुल का नाश हुआ है, वैसे ही तेरे कुल का भी नाश होगा। और ये श्राप वो उनको इसलिए भी देती है कि भगवान कृष्ण पूछते हैं कि आप मुझे ऐसा इतना बड़ा श्राप क्यों दे रही है? तो कहते हैं कि इस युद्ध को आप रोक सकते थे। तो कितना बड़ा महत्वपूर्ण मर्म है देखिए धर्म का। वो कहते हैं कि आप इसे रोक सकते थे, आपने रोका नहीं। जिसमें क्षमता है युद्ध को रोकने की वो रोक नहीं रहा है, ये भी एक बड़ा कारण है। और दूसरा, ये युद्ध हुआ, इसमें मेरा वंश निन्यानवे पर निन्यानवे, सौ में से निन्यानवे का अंत हुआ और इसलिए मैं ये श्राप दे रही हूं। ये श्राप देने के बाद फिर उसके बाद याद, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे यहाँ ये सारे लोग मानने वाले लोग थे, ऐसे चीज़ों को मानने वाले थे, प्रतिव्रता के श्राप का क्या महत्व होता है ये सब जानते थे। और इसलिए उस युद्ध के बाद, क्योंकि युद्ध में विश्व की अब तक की सबसे बड़ी हानि हुई थी, दोनों विश्व युद्ध में जो नहीं हुआ उससे बड़ा ये युद्ध था, और इसलिए कई लोगों में विरक्तता आ गई थी, कई लोगों में निराशा आ गई थी, कई लोगों में मतलब उस समय का जो वातावरण था, आप समझ सकते हैं कि चारों तरफ बिखरी हुई लाशें, कहा गंधार, कहा विभिन्न जगह से आए हुए राजा रजवाड़े शूर वीर पराक्रमी लोग एक तथ्य के साथ लड़े और कहीं बलिदान हो गए। उस उसके उस श्राप के बाद का वातावरण बदल गया और फिर यदुवंशियों ने वहां से जाने का तय किया। तो फिर क्या हुआ, ये मैं आपको समझाऊं कि वो कैसे कैसे आज के जिसको इजराइल कहते हैं, तब इजराइल नहीं कहते थे, ये पहुंचे। इसके पहले आपको महाभारत कालीन आर्यव्रत का मैप देखना चाहिए। इस मैप को आपको दिखाता हूं। ये मैप आप देखिए, तब आज के कई नाम नहीं थे। ये आर्यव्रत है जिसको जम्बू द्वीपे आर्यव्रते भारत खंडे हम जब कहते हैं संकल्प में, तो ये है पूरा आपके सामने। ये उन देशों के नाम क्या है जिसको आज ईरान कहा जाता है, उसका नाम यहां पर पारसिक है। इस मैप को ध्यान से सुनिए, इसमें ये विभिन्न प्रकार के नाम हैं और इस नामों के आधार पर ही आप, आप आपको मैं अभी बताने वाला हूं। ये देखिए गांधार यहां पर लिखा हुआ है जो कि आज जिसको अफगानिस्तान कहा जाता है। ये पूर्व के देश है जिसके नाम यहां पर अलग लिखे हुए हैं। और जो आज अरब देशों में, जो पश्चिम एशिया में और जिसको मिडिल ईस्ट हम कहते हैं, उस मिडिल ईस्ट में चलने वाला जो विवाद है, उस विवाद का ये पूरा केंद्र है जहां पर आज पारसिक लिखा है। उसके ऊपर ये छोटे-छोटे नाम है, आपको पढ़ने में आसानी नहीं होगी तो मैं अगले इसमें आपको दिखाऊंगा। लेकिन इस मैप को मैं आपके सामने इसके लिए दिखा रहा हूं कि आज आप, क्योंकि मुझे पता है, मुझे ये तथ्य में जब आपके सामने रखने के लिए मैंने पहला प्रोमो हिट किया तो कई लोगों ने, क्योंकि उनको पता है कि सुदर्शन इस मुद्दे को दिखा रहा है और Suresh Chavhanke तथ्य रखने वाला है, इसका मतलब ये लोग एक्सेप्ट करने वाले, तो कई लोग इसकी जानबूझ के मजाक उड़ा रहे हैं, कई लोग फैक्ट चेक करवा रहे हैं और फैक्ट, झूठी फैक्ट चेक करवा के कहेंगे कि भाई तब तो इजराइल था ही नहीं। तो हाँ, तब इजराइल नाम नहीं था, तब तो ईरान का नाम भी ईरान नहीं था, तब तो इराक का नाम भी इराक नहीं था, तब तो अन्य देशों के नाम भी वो नहीं थे। और इसलिए ये मैप आपको देखना जरूरी है। इसलिए महाभारत मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको गांधारी का श्राप बताया, और गांधारी के श्राप के बाद आप ये नक्शा ध्यान रखिए।